Budget में महँगाई, बेरोजगारी और छोटे व्यापारियों को आगे बढ़ाने की कोई योजना नहीं, दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया। जी हां, आपको चली कि देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने संसद में मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का अंतिम संपूर्ण बजट पेश किया। निर्मला सीतारमन ने कहा कि यह अमृत काल का पहला बजट है। इसी कड़ी में आज दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बजट पर चुटकियां ली है। उन्होंने कहा कि बजट में महँगाई, बेरोजगारी और छोटे व्यापारियों को आगे बढ़ाने की कोई योजना नहीं है। पेट्रोल डीजल के दाम और जरूरी चीजों पर जीएसटी कम नहीं किया गया। ये सुपर रिच लोगों को फायदा पहुँचाने और देश को 15 लाख करोड़ के कर्ज में डुबाने का बजट है। अब आइए सुनिए क्या कुछ कहा है दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने इस पूरे मुद्दे को लेकर।
लोग इंतजार कर रहे थे कि महँगाई के ज़माने में राहत मिलेगी, पेट्रोल और डीजल पे कुछ राहत मिलेगी, कुछ टैक्सेस कम होंगे, जीएसटी में जो ज़रूरी सामान है उस पर कुछ राहत मिलेगी, उस पर कुछ छूट मिलेगी तो उससे कुछ सामान सस्ते होंगे। महँगाई के ज़माने में रोज़गार वैसे ही नहीं है और महँगाई से लोग जूझ रहे हैं, उस तरफ कोई नहीं है, कोई कोई काम नहीं है, कोई घोषणा नहीं है, कोई स्कीम नहीं है इनके पास में। तो कुल मिला के देखें तो ना महँगाई से लड़ने के लिए योजना है, ना बेरोजगारी से लड़ने के लिए कोई योजना है, ना कंजम्पशन बढ़ा के छोटे व्यापारियों को आगे बढ़ाने की योजना है। कुल मिला के कुछ सुपर रिच लोगों को फायदा पहुँचाने का बजट है और देश को 15 लाख करोड़ के और कर्जे में गहराई से डुबोने का बजट है। और जितना कर्जा आज सरकार लेगी, आने वाली पीढ़ियों के लिए उतनी मुसीबत खड़ी करेगी, ये हम सब देख रहे हैं। इस कर्जे को कैसे चुकाया जाएगा, कहाँ से चुकाया जाएगा, इसका कोई रोड मैप नहीं है। देश को कर्जे की आड़ में झोंकने का बजट है।